हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। आज अगर इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे में लाल बटन दबाकर subscribe कर दें ताकि ऐसी वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। तो आज कुछ मोटिवेशनल की बात कहेंगे और आपको भी अच्छा लगेगा। आप जानते ही हैं, मैक्सिमम लोग धोनी को जानते ही होंगे। नॉर्थ से ज़्यादा तो साउथ के लोग इतना फ़ैन फॉलोइंग है ना, मतलब यहाँ पर हम आए हैं तो बहुत सारे लोग इतने फ़ैन हैं, हम अचंभित हो गए कि भाई ये तो साउथ के तो नहीं है धोनी जी, तो वो कैसे साउथ के लोग इतना मानते हैं। तो बात से ये स्पष्ट हुआ कि जो लोग अच्छे खेलते हैं और जिनका फिनिशर हो, जो कि हर मैच अपने बलबूते से जिता दे, तो उनका फ़ैन फॉलोइंग क्यों ना भारत के हर एरिया में होगा। तो यही है बात, ये है कि धोनी का जन्म बिहार में हुआ। बिहार अब झारखंड हो गया है, मतलब बिहार को डिवाइड कर दिया है तो अब झारखंड में ही है, तो बिहार के माने बिहार के ही पैदाइश हैं। तो उनका भी काफ़ी स्ट्रगल हुआ है। उनका पिक्चर अगर ओल्ड वाला देखिएगा तो आप ताज्जुब कीजिएगा, आप असमंजस कीजिएगा, मतलब आश्चर्यचकित हो जाइएगा कि कैसे वो इतने गरीब फैमिली से होकर वो अमीर में अपना नाम लिखवा लिया। मतलब किस्मत, सारा चीज़ किस्मत होती है भाई। उन्होंने क्या किया, मतलब वो गरीब फैमिली से बिलोंग करते थे। उनका बचपन से ही बैडमिंटन और फुटबॉल में काफ़ी इंटरेस्ट था। उन्होंने ज़िले तक अपना नाम दर्ज करवाया। फिर वो क्रिकेट में अच्छा रुचि रखने लगे तो उन्होंने स्कूल टाइम से ही विकेट कीपर का रोल अदा करने लगे थे और बाद में धीरे <clears throat> धीरे अच्छे लेवल पर खेलने लगे। तो 2001 और 2003 सॉरी 2001 से और 2003 के बीच में उनका टीटी में सिलेक्शन हो गया, गवर्नमेंट एग्जाम जिसको बोलते हैं, रेलवे के टीटी में उनका सिलेक्शन हो गया। फिर आ, क्या मन हुआ कि उन्होंने टीटी का परीक्षा छोड़कर और टीटी का माने जॉब छोड़कर उन्होंने क्रिकेट अपना पैशन follow करने के लिए बारे में सोचा और फिर वो धीरे धीरे मेहनत करने लगा। और ये बात रहा है तब फिर उन्होंने असम की तरफ से खेलना स्टार्ट किया, फिर ऐसे ऐसे अपना चमकने लगा। और आज जानते ही हैं आईपीएल से पहले वो उन्होंने बोल दिया था कि ये आईपीएल मेरा लास्ट आईपीएल मैच है, जिसकी वजह से पब्लिक लोग शुरू से लेकर दो महीना का होता है आईपीएल, तो शुरू से लेकर अब तक लोग इनके मैच देखने के लिए दूर दूर से माने ये पवेलियन में आ जाते हैं देखने के लिए। उनका फ़ैन फॉलोइंग जितना आज के दौर में बॉलीवुड में सलमान खान के बारे में कहा जाता है, उतना ही क्रिकेट में अगर कहा जाए तो सबसे ज़्यादा फ़ैन फॉलोइंग धोनी को माना जाता है। मतलब वो बेस्ट फिनिशर है, मतलब वो अपने बलबूते पर अगर लास्ट में छः रन भी चाहिए लास्ट ओवर में तो वो अपने बलबूते से उन्होंने तीन कप जिताने का माने रोल अदा किया है, तो उनका नाम क्यों ना हो। और भारत सरकार के द्वारा उनको बड़े बड़े चीज़ का अवार्ड भी दिया गया, मतलब राजीव खेल रत्न से अवार्ड से भी नवाजा गया। फिर बीच में ये हुआ कि उन्होंने पद्मश्री अवार्ड्स भी नवाजा गया, फिर पद्म भूषण अवार्ड जो कि थर्ड अवार्ड होता है, माने टॉप थर्ड, वो भी उसको नवाजा गया। तो ये अगर अच्छा खेलिएगा, अपने देश के लिए खेलिएगा, वो हमेशा खेलते थे अपने देश के लिए, अपने देश के लिए। ऐसा नहीं है कि वो स्वार्थी थे, बाकी लोग प्लेयर होता है स्वार्थी, ये हमारा सेंचुरी होना ही है, लेकिन वो ऐसा नहीं प्लेयर थे। उन्होंने अपने बलबूते पर मैच को जिताने की कोशिश की, वो अपने टीम के लिए खेलता था, वो अपने खेल अपने इंडिया के लिए खेलता था, जिसकी वजह से उन्होंने सफलता चरम सीमा छू लिया। मतलब उनका जो फ़ैन फॉलोइंग आज के दौर में है, उतना हमको नहीं लगता है किसी प्लेयर के होगा, क्योंकि वो जब भी आते हैं, जैसी अपना कदम, राइट कदम, जैसी वो बैट पकड़ कर वो अपने क्रीज पर आते हैं, उनका फ़ैन फॉलोइंग उतना जो शोर शराबा करने लगते हैं, मतलब आप पागल हो जाएंगे अगर वहाँ पर रहेंगे तो। मतलब इंटरटेन बहुत ज़्यादा ही करते हैं उनका, वो भले ही आउट हो जाएं लेकिन फिर भी फ़ैन फॉलोइंग उतना ज़बरदस्त है उनका बन गया है। तो इसलिए फ़ैन फॉलोइंग है, और जिसकी वजह से बहुत सारे प्लेयर लोग भी <laughs> जानते ही हैं, आसपास का माहौल अगर ये हो अच्छा हो तो जलने का काम करता है, तो अच्छे अच्छे प्लेयर भी उनसे जलने का काम करता है। तो ये तो नेचर है भाई वो तो जब इसलिए हम ये कहानी आपको बताने जा रहे हैं और बता रहे हैं, क्योंकि आपके अंदर भी इनका तो लास्ट करियर है, आप तो फ़ैन फॉलोइंग है, ये बात तो सत्य ही है, लेकिन फ़ैन फॉलोइंग से बेहतर, हाँ सही है कि आप धोनी को फ़ैन फॉलोइंग मानते हैं, मैंने फ़ैन मानते हैं, तो आपका भी दायित्व होता है ना कि अगर धोनी अगर वो कर सकता है, मैच को जिता सकता है, अगर वो उतना कूल माइंड का रह सकता है, तो आप भी कूल माइंड होकर अपना पेशेंस, अपना डेडिकेशन और अपना कॉन्फिडेंस इतना लेवल हाई कर लीजिए कि आप पढ़ाई कर रहे हैं तो पढ़ाई में इतना चीर फाड़ दीजिए कि एकदम टॉपर निकल कर आए। तो आप भी अपने डेडिकेशन के साथ पढ़ाई करते रहिए। जिस तरह वो अगर मैच जिताने का लक्ष्य रखता है कि मैच जिता कर ही आना है, तो आपके अंदर भी वो जज्बा होना चाहिए कि हमारा एक ही लक्ष्य है, वो एग्ज़ाम को एक पार्टिकुलर एक, एक, एक स्पेसिफिक एग्ज़ाम को निकालना है, तो वो भी हमको कर को दिखाना है, करके दिखाना है, तो वो आपको करना पड़ेगा। मा, माता पिता का नाम रोशन करना पड़ेगा। जिस तरह उन्होंने माता पिता का नाम रोशन किया, उन्होंने शादी किया बीच में 2010 में साक्षी के साथ शादी किया, और उनका बेटी भी है जीवा, वो काफ़ी ट्रेंड चलते रहता है Instagram पे, उनका वीडियो काफ़ी viral होता है। तो एक समय था जब लोग भद्दी टिप्पणी करने लगे थे अगर मैच अच्छा नहीं खेलता है तो। ये सब तो पब्लिक का पॉजिटिव नेगेटिव रिव्यूज़ आते रहता है, तो उससे घबराना नहीं है। बाकी लोग आलोचना आपको करेगा, पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई में असफल हुए हैं तो बीच बीच में आपको आ, पिन करने के लिए आ जाएंगे कि ये है वो है, इधर उधर तुम टहलते रहते हो, समय का बर्बाद करते हो इधर, ये भी ज़रूरत है, बीच बीच में ये सब डोज मिलना चाहिए ताकि आपके अंदर वो आग जले, मतलब आपके साथ आपके साथ में गलत परिस्थिति भी आती है, उसको कैसे टैकल करते हैं, उससे कैसे निकलते हैं, उसके अंदर आपको जाना नहीं है, उससे कैसे निकलते हैं वो सीख पाइएगा। जितना आप स्ट्रगल कीजिएगा उतना ही आपको एकदम पत्थर बना देगा, मतलब पत्थर बना देगा आपका दिल। मतलब आप इमोशनल नहीं होइएगा, मतलब आप जो लक्ष्य के लिए आपने आगे कदम बढ़ाया है तो उस कदम को आगे आपको पाना ही है, ये आपका लक्ष्य हो जाएगा, आपका जो ऑब्जर्वेशन है वो कि पूरा क्लियर हो जाएगा। तो आप भले ही आप कैसा भी हो, आप गरीब से आए हों, लेकिन आपको एग्ज़ाम निकाल कर आपको सफल होना है। भले ही बड़ा एग्ज़ाम हो, लेकिन आप ये समझिए कि हम ही लीडर हैं और हम ही रिजल्ट लेकर आएंगे। आपको तो एक सीट लेना है, ऐसा नहीं सोचना है कि डेढ़ सौ सीट है तो उसमें मेरा सिलेक्शन कैसे होगा, इस तरह का सोचना बंद कीजिए। अगर धोनी इतना प्लेयर है पूरा वर्ल्ड में, इतना वर्ल्ड फिनिशर कहा जाता है धोनी को, तो धोनी से सीखिए। धोनी इतना फ़ैन फॉलोइंग कर सकता है तो आप भी एक दिन ऐसा आप स्थापित कर दीजिए कि आपको भी एक ऐसा ऑफिसर या ऐसा वर्चस्व रहेगा कि आपका भी फ़ैन फॉलोइंग लोग मानने लगेगा, आपको फ़ैन मानने लगेगा, आपको आइडियल पर्सन बनाने लगेगा, आपका चित्र आपके पब्लिक लोग अपने घर में साटेंगे और आपको सम्मान करेंगे। तो इस तरह का अगर वर्चस्व बढ़ाना है तो आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि बस देखते रह रहे हैं और मैच देखते रहे हैं इंटरटेनमेंट के पर्पज़ से। इंटरटेनमेंट भी कभी-कभी होता है, लेकिन उतना भी जुड़ नहीं जाइए, अपने goal के प्रति आप जागरूक रहिए। आपको भी गरीबी से बढ़कर अमीरी की तरफ जाना है तो आप ये तब तक करेंगे जब तक आप खुद को नहीं तसल्ली देंगे कि हमको इससे निकलना है, डिस्ट्रैक्शन से हटना है। आईपीएल मैच हो गया, चलिए हटाइए उसको, आईपीएल मैच होता रहेगा, आपको वो, आपको वो करियर स्थापित नहीं कर देगा। करियर आपका स्थापित तब करेगा जब आपका मन एक पॉजिटिव वे में काम करेगा, आप एक लक्ष्य की तरफ ध्यान दे रहे हैं। मतलब आप कुछ भी लाइन में हो, आप लॉयर बनना चाहते हैं तो लॉयर बनिए, लॉयर में एकदम हंड्रेड परसेंट एफर्ट दे दीजिए कि हम हमारे से अच्छा लॉयर कोई नहीं हो सकता है। हाँ, माने बड़े बड़े सेलिब्रिटी लोग मेरे पास आए, माने वकील, एज ए वकील की, मन मतलब कि कोई भी चीज़ करने के लिए कि मेरा ये जिता दीजिए, मेरा वो जिता दीजिए। तो इस तरह का अगर स्थापित करना है, सेलिब्रिटी बनना है या सिंगर या कुछ भी लाइन में, प्रोफेसर, एक्टर, कुछ भी, मतलब जो भी आपका एज ए क्रिकेटर, तो एकदम हंड्रेड परसेंट एफर्ट डाल दीजिए। ऐसा नहीं है कि नहीं कर पाइएगा, आपके अंदर ऐसा क्षमता है, कोई आ, आ, कोई आपको हरा नहीं सकता है। आप ही एक ऐसा बंदा है जो आपको, आप ही सोचते हैं, आप जिस तरह सोचिएगा उसी तरह आउटपुट आएगा। तो इसलिए अच्छा कीजिए कि आउटपुट अच्छा सोचें, आउटपुट अच्छा रिजल्ट आएगा। इनपुट जितना डालिएगा उतना ही इनपुट के आधार पर ही आउटपुट आता है। तो इसलिए अच्छे हंड्रेड परसेंट एफर्ट डाल कर मेहनत कीजिए, ज़रूर सफलता होएगा। ऐसा नहीं है कि बस धोनी ही है तो धोनी ही है। धोनी जैसा बराबर करने के लिए आप वो भले ही स्पेसिफिक क्रिकेट में माहिर है, लेकिन आपको पढ़ाई करने में माहिर बनना पड़ेगा, धोनी जैसे बनना पड़ेगा।
सलमान खान बॉलीवुड में देखते हैं कितना मेहनत करते हैं पैसा कमाने के लिए, उसी तरह आपको पढ़ाई करके पैसा कमाना है तो आपको पढ़ाई की लत लगाना पड़ेगा। ऐसे ही समय बर्बाद नहीं करना पड़ेगा। यूट्यूब एक ऐसा सोर्स हो गया है, लोग हाँ अनगिनत शॉर्ट्स वीडियो देखते रहते हैं, Instagram अनगिनत वीडियो देखते रहते हैं और अपना समय बर्बाद कर देते हैं। बेड मिला रहता है और बाहर से, गांव से छोड़कर बाहर की तरफ प्लान कर लेता है और वही वीडियो में समय बर्बाद कर देता है। उसको दिमाग सोचने के लिए शक्ति देता नहीं है कि हम जो इस पर्पज़ के लिए आए हैं यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं और क्या करेंगे कि आगे का मेरा करियर स्थापित होगा। तो ये सब आपको सोचना पड़ेगा। ऐसे ही समय बर्बाद नहीं करना है। क्रिकेट में, उधर फुटबॉल में, इधर उधर स्पोर्ट्स प्ले, प्लेयर का परफॉर्मेंस देख रहे हैं, आपका परफॉर्मेंस कैसा हो रहा है वो आपको goal आपको सोचना पड़ेगा। कैसे आप सोचते हैं, किस तरह का आपका माइंड वे है, किस तरह के वे ऑफ थिंकिंग है, वो आपको सोचना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि हमेशा मोटिवेशनल वीडियो देखते रहें और अपने लाइफ में कोई परिवर्तन नहीं ला रहे हैं। आपको लाइफ में परिवर्तन तब आएगा जब आप खुद के बारे में सोचेंगे कि हाँ हमको कुछ करना है, आगे कुछ कर पाएंगे। अगर मांझी द माउंटेन, अगर पहाड़ आ, पूरा कंटिन्यूटी और कंसिस्टेंसी के साथ मेहनत करके पहाड़ के बीच से रास्ता निकाल सकता है तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं। धोनी जैसा प्लेयर फिनिश, बेस्ट फिनिशर कहा जा सकता है। बाकी लोग का प्ले, बाकी लोग प्लेयर उनसे मेंटर्स एज ए मेंटर वो सीख लेते हैं। तो आप भी एक ऐसा वर्चस्व आदि बन जाइए, एक ऐसा प्रतिष्ठित आदमी बन जाए कि आपके पास आएगा कि कैसे हमको प्लानिंग एजुकेट करना है, कैसे एग्जाम की तैयारी करना है। अगर ऐसा आप बनना चाहते हैं तो आपको हमेशा पढ़ाई के प्रति जो भी आपका goal है वो हमेशा एकदम उसी पर फोकस करने की आवश्यकता है। खाना मिले ना मिले लेकिन पढ़ाई नहीं रुकना चाहिए, हम यही कहना चाहेंगे। अगर इस वीडियो को अच्छा लगा हो तो like subscribe ठोक दीजिए और ऐसा वीडियो चाहते हैं तो शेयर भी कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।